आज मैं आप लोगों के लिए दाल से बनने वाले एक ऐसे नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो आप लोगों ने खाया तो ज़रूर होगा, लेकिन आज आप मेरा तरीका देख के कहेंगे, वाह, क्या टेस्ट आया इसमें। तो चलिए बनाते हैं उड़द की दाल और साथ में चने की दाल से बनने वाला ये नाश्ता। फ्रेंड्स, इसमें हम कुछ ऐसे मसाले का यूज़ करेंगे जो आपकी इस रेसिपी को एकदम नया फ्लेवर देगी। आपने अभी तक खाया होगा, लेकिन इस बार आप मेरे बताए हुए तरीके से बनाइए, आपको स्वाद दोगुना लगेगा। इसमें मैंने खड़े कुछ मसालों का यूज़ किया है, जो कि इसको एक बहुत ही रिच टेस्ट देंगे। तो चलिए देखते हैं दाल से बनने वाला नाश्ता।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने घरों में सेफ होंगे। तो मैं Nidhi आज फिर आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हाँ, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को।
दाल से बनने वाली इस नाश्ते की रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे चने और उड़द की दाल को अच्छे से साफ़ कर लिया था, उसके बाद वॉश करके रात भर के लिए भिगो दिया था। यहाँ पे हमने उड़द की जो दाल है छिलके वाली ली है, आप धुली हुई उड़द की दाल भी लेके भिगो सकते हैं। तो देखिए रात भर के लिए अच्छे से भीग चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इसका पानी जो है गिरा देंगे और यहाँ पे हमने थोड़ा सा लहसुन है वो छील लिया था। लहसुन इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है। तो अब हम उड़द की दाल को एक ग्राइंडिंग जार में ऐड करके और लहसुन भी ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। अगर आपको पानी की ज़रूरत लगे तो आप थोड़ा सा ऐड कर दें, अदरवाइज़ बिना पानी के ग्राइंड हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पे देखिए उड़द की दाल ग्राइंड हो गई है, अच्छे से पिस चुकी है। तो हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। उसी जार में बाकी की जो चने की दाल है वो भी हम ग्राइंड कर लेंगे। वैसे तो बराबर मात्रा रखेंगे दोनों दाल की, लेकिन आप चाहे तो कोई भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए चने की जो दाल है वो भी अच्छे से हमने ग्राइंड कर लिया है और अब एक थाली पे हमने लिया है चावल का आटा। तो चावल के आटे को हम पानी की सहायता से गूँथ लेंगे। फ्रेंड्स, आप इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर लें जिससे कि ये फीकापन इसमें नहीं रहेगा। तो थोड़ा सा हम इसमें नमक पहले ऐड कर लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे नमक ऐड कर लिया है और उसके बाद अब हम इसे मिक्स करने के बाद ही इसे गूँथेंगे। तो देखिए हमने नमक को मिक्स कर लिया है और अब हम इसे गूँथ लेंगे। बहुत ही अच्छा सा, ना बहुत ज़्यादा टाइट ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हम इसका डो तैयार करेंगे। बिल्कुल मीडियम तरीके का डो रहेगा। तो देखिए चावल का आटा यहाँ पे हम इस तरीके से गूँथ रहे हैं। तो चलिए चावल का आटा तो गुज चुका है, तो अब हम इसे रख देंगे प्लेट में साइड में थोड़ी देर के लिए, पाँच से दस मिनट रेस्ट होने के लिए। और यहाँ पे अब हमने लिया है हींग थोड़ी सी, उसके बाद एक चम्मच खड़ी धनिया और एक चौथाई चम्मच लौंग, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च, एक चम्मच सौंफ और एक चम्मच जीरा। इन सभी को हम क्या करेंगे, ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो गैस ऑन करके हमने रखी है कढ़ाई और इन्हें हम खुशबू आने तक या फिर चिटकने तक हम भून लेंगे। तो ये जब भूनते हैं तो ये देखिए दाने थोड़े से चिटकते हैं, आप ध्यान से देखिए।
तो देखिए, पूरा घर फ्रेंड्स इसकी खुशबू से महक उठता है। ये ये जो मसाला है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो इस रेसिपी को हमारे यहाँ तो फरे बोले जाते हैं, दाल के फरे। और कहीं-कहीं इसको चावल के आटे से बनाया जाता है, कहीं-कहीं गेहूँ के आटे से भी बनाया जाता है। तो हमारे यहाँ यूपी में तो इसे दोनों तरीके से वैसे बनाते हैं। तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपके यहाँ इसे चावल के आटे या फिर गेहूँ के आटे से कैसे बनाते हैं। हींग हमने ऐड कर दिया है और अब हम दोनों दालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक साथ। ये देखिए, ऐसे मिक्स कर लिया है। हींग आप चाहें तो चम्मच में थोड़ा सा दो चार बूंद पानी ऐड करके तब उसको घोल के तब ऐड कर सकते हैं, लेकिन आप पहले ऐड कर रहे हैं तो थोड़ा सा आप ऐसे भी ऐड कर सकते हैं। हमने हरी मिर्च ऐड कर दी है एक से दो चम्मच और खूब सारी हम यहाँ पे हरी धनिया पत्ती ऐड करेंगे। तीखा आप अपने हिसाब से देख लें। एक चम्मच हमने कद्दूकस किया हुआ अदरक ऐड कर दिया है, नमक ऐड कर देंगे हम स्वाद के अनुसार। तो फ्रेंड्स, आप एक बार ये मसाले ट्राई करके बनाइए, ये फरे आपको कैसे लगेंगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए, ये मसाला जो हमने रोस्ट किया था इसको हमने ग्राइंड कर लिया है और अब हम दाल के मिक्सचर में इसे ऐड करके और मिक्स कर लेंगे। तो फाइनली जो दाल है वो अच्छे से मिक्स हो गई है मसालों के साथ में। तो अब हम उसे रख देंगे साइड पे और जो चावल का आटा है वो भी रेस्ट हो चुका है। तो अब हम थोड़ी-थोड़ी लेकर के छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेंगे, जैसे रोटी बनाते हैं उससे थोड़ी छोटी। तब तक हम क्या करेंगे, गैस ऑन करके एक भगोने में या फिर स्टीमर हो उसमें पानी रख देंगे गर्म होने के लिए। उधर पानी अच्छे से बॉयल होगा तो यहाँ पे हम थोड़े से फरे बना के तैयार कर लेते हैं। तो ऐसे छोटे-छोटे पेड़े बना के और हथेलियों से ही आप ऐसे इस तरीके से करके बना ले छोटी-छोटी रोटियाँ जैसी, और उसमें जो ये दाल थी वो इसमें हम ऐसे फिल करके और बस हल्का सा फोल्ड करके रख देंगे। हमें इसे बंद नहीं करना है। तो फ्रेंड्स, मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको दाल के ये फरे हैं ये कैसे लगते हैं। तो यहाँ पे इतने फरे हमने बना लिए हैं और अब हम एक छन्नी इस तरीके से लेके उसे थोड़ा सा ग्रीस कर देंगे और जो पानी गर्म होने रखा था उसके ऊपर रख देंगे और एक एक करके फरे जो है इसमें रख देंगे, जिससे कि ये भाप से पक जाएंगे। अगर आपके पास स्टीमर है तो आप उसमें बनाइए। वैसे ये रेसिपी सभी लोग बनाते हैं, लेकिन इसमें जो मैंने मसाले यूज़ किए उससे इसका फ्लेवर एक अलग ही आने वाला है। तो देखिए, थोड़ी देर बाद दाल धीरे-धीरे पकने लगी है। इसे हम फिर से ढक के और पाँच से दस मिनट के लिए पकाएंगे। तो देखिए, दाल अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसे पलट देंगे। और इनमें एक खासियत ही रहती है कि फ्रेंड्स, इसे आप बना के रख सकते हैं, जब खाना हो आप फ्राई किए, फ्राई करके या फिर बिना फ्राई करके खा सकते हैं। तो देखिए, फरे बन चुके हैं और भी बन रहे हैं। इधर हम इनको कट कर लेंगे। इस तरीके से हमने कट कर लिया है और बाकी के जो फरे हैं उन्हें भी हम थोड़ा सा और कट कर लेंगे। और अब हम क्या करेंगे, गैस ऑन करके कढ़ाई रखेंगे। उसमें हमने थोड़ा सा सरसों का तेल ऐड किया है।
थोड़ा सा प्याज कट करके ऐड किया है और आधा चम्मच हम यहाँ हम यहाँ पे जीरा ऐड करेंगे। आप अगर हल्दी पसंद करते हो तो इस समय यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी भी ऐड कर सकते हैं, उससे कलर बहुत अच्छा आ जाता है। लेकिन मैं, मुझे हल्दी का फ्लेवर इसमें कम अच्छा लगता है। तो अब हम केवल यहाँ पे फरे ऐड करके और फिर हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। जो प्याज है वो पहले ही ज़्यादा ब्राउन मत कीजिएगा क्योंकि बाद में ये फरे के साथ में ब्राउन होता चला जाता है। नमक थोड़ा सा हम ऐड कर देंगे क्योंकि अंदर दाल में तो नमक पड़ा हुआ ही है, बाहर भी थोड़ा सा फ्लेवर आ जाएगा। थोड़ी सी हमने लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर दिया है। आप ध्यान रखिए कि ऑलरेडी पहले दाल में नमक और मिर्च पड़ा हुआ है, उसके हिसाब से आप ऐड करें। और लास्ट में हम थोड़ा सा हरा, हरी धनिया पत्ती ऐड करके और अच्छे से चला देंगे। गैस की फ्लेम इस समय हम हाई रखेंगे जब इसे फ्राई करेंगे। तो देखिए बढ़िया कितना क्रिस्पी, हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर इसमें आ गया है, कितना अच्छा लग रहा है। आप इसे इंजॉय कीजिए, बहुत ही सॉफ्ट रहता है ये नाश्ता। और चाय के साथ खाइए, सुबह शाम कभी भी बना के खाइए, हल्की फुल्की भूख लग रही है उसमें भी आप ये खा सकते हैं। तो मैं तो चली इसे इंजॉय करने। आपको अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो फटाफट सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। बेल आइकन प्रेस करने से आपको मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाते हैं। हाँ, आप चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं। आप सभी ने वीडियो देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.